Hello students, आप पढ़ रहा हैं Dispersal of Seeds, आएजे देखते हैं, Dispersal of Seeds by Bains Some seeds are small and light in wind कुछ seeds जो होते हैं, वो छोटे होते हैं और वजन में हलके होते हैं They have Bains or hair present around them उनके चारो तरफ Bains या फिर hair जो हैं उपस्थित होते हैं These structures help them to blow away with the help of Bains या structures जो है, उन्हें हवा के द्वारा जो है, दूर तक फैलने में मदद करते हैं आईए अप second देखते हैं, Dispersal of Seeds by Water The plants that grow in or near water, ऐसे पोधे जो water के नजदीक उपते हैं, are dispersed by water उनका ब्रीज का विखराव जो है, वाटर के द्वारा होता है The fruit of these plants and spongy and easily float with the current of water to far off places उनके जो fruits होते हैं, वह जो है, spongy होते हैं और आसानी से पानी के उपर तहरते हुए किके पानी के बहाओ के साथ जो है, एक जगा से दूसरे जगा पहुँच जाते हैं Dispersal of Seeds by Water, the plant that grow in or near water, ऐसे पोधे जो वाटर में उपते हैं, या फिर वाटर के नजदीक उपते हैं, are dispersed by water, उनके जो seed हैं, वह वाटर की मदद से बिखरते हैं The fruit of these plants, ऐसे plants के जो फल हैं, fruits हैं, are spongy and easily float, वह spongy होते हैं, और आसानी से तहरने वाले होते हैं With the current of water to far off places, और वाटर के बहाओ के द्वारा जो है, वह दूर तर पहुच जाते हैं Seeds that spread with the help of water are coconut and lotus seeds Water के help के द्वारा, जो bees जो है, एक जगा से दूसरे जगा पहुचते हैं, उसका example आप देखें, coconut and lotus seeds आप देखें figure पहला, यह coconut seed है, जो water currents के द्वारा एक जगा से दूसरे जगा पहुच जाता है यह lotus है, यह in the water होता है, इसके भी seeds जो है, water की मदद से एक जगा से दूसरे जगा पहुच जाते हैं नेक्स जगते हैं, dispersal of seeds by animals, एनिमल के द्वारा बीज का दिख रहा हो सम प्लांट seeds have sticky hairs, bristol, hook, or barbs with stick to the body of animal and are carried away to far off places सम प्लांट seeds, कुछ पोधों के बीज जो होते हैं, वह sticky hair होते हैं उनके hair ऐसे होते हैं, जो sticky होते हैं, चिपक जाते हैं bristles उसमें पाया जाते हैं, hooks पाया जाते हैं, या फिर bars पाया जाते हैं with stick to the body of animals, जो जानवरों के सरीर से वह चिपक जाते हैं and are carried away to far off places, और अपने जगा से वह दूर तक पहुच जाते हैं जैसे आप फिर्टर देखो blackberry, इसमें जो हैं, आप देखरें, bristles निकले हुए हैं, नुकिले, नुकिले, तीखें, उसी तरह से आप bird, टीखें, bird dog में देखें, उभार निकले हुए हैं, mimosa में और wager ticks में, यह जो उभार निकले हुए हैं, यह सब sticky hairs होते हैं, bristles होते हैं, hooks होते हैं, बाब्स होते हैं, यह जो हैं, animal के सरीर से चिपक जाते हैं, और वह अपने place से दूर के place तक पहुच जाते हैं, अब यहाँ पे देखें, यह things and answer, यहाँ पे आपको think करना है, सोचना है और इसका answer write down करना है, which plants lives shrink when we touch it, कौन सा पोदा है, जिसकी पत्तियां जो है छूने से सिकुड जाते हैं, इसका answer आपको यहाँ पे देना है, यह आपका है homo work, आगे देखते हैं, dispersal of seed by animals में, birds and some other animal eat the fleshy fruits, birds और दूसरे animal जो हैं, वह fleshy foods को खाते हैं, and scatter their seeds at different place, और उसके बीच को जो है, अलग-अलग जगों पे फैलाने का काम करते हैं, birds and some other animal, चिडिया और दूसरे जानवर eat the fleshy fruits, वह fleshy fruits को खाते हैं, and scatter their seeds at different place, और उसके बीच को जो है, अलग-अलग जगों पे फैलाते हैं, they may also eat the seeds that are not digested, वे जो seeds को खाते हैं, वे जो बीच को खाते हैं, वो जो है, that are not digested, वो पस्ता नहीं है, अगर वो नहीं पस्ता है, and are passed out, और उसके सरीर से बाहर निकलता है, without dropping, जब वो ड्रॉप करते हैं, जो पठाना करते हैं, ट्वारेट करते हैं, तो उसके रास्ते से वो बीच भी क्या तिकलता है, बाहर निकल जाता है, often far away from the parent plant, और अपने parent plant से दूर तक वो बीच पहुंच जाता है, तो आप देख रहे हैं कि bird and some other animals eat the fleshy fruits and scatter their seed at different place, birds और दूसरे animals जो हैं fleshy fruits को खाते हैं, और उनके बीच को जो है अलग-अलग place पर पहुंच आते हैं, they may also eat the seeds, वे जो हैं, वो seeds बीचों को खा जाते हैं फलों के साथ, that are not digested, जो हैं और वो पस्ता नहीं है, and are passed out, और जब उनका toilet आता है बाहर, with their dropping, उसके dropping से often far away from the parent plant, और parent plant से वो seeds दूर तर पहुंच जाता है, जैसा figure आप देख रहे हैं, bird eating orange, यहां पे birds जो है orange को eat कर रही है, bird eating papaya, birds जो है papaya को खा रही है, squirrel eating apple, squirrel जो है apple को खा रही है, तो इस तरह से आप देख रहे हैं, यह जो animals हैं, animals हैं या फिर birds हैं, वह इस method से seed का dispersal करते हैं, तो first आप ने देखा था dispersal of seed by winds, फिर आप ने देखा dispersal of seed by water, अब आप पूर रहे हैं dispersal of seed by animals, आप देखते हैं last, dispersal of seed by explosion, seed का बिखराव बिशफोट के द्वारा, some fruits scatter their seed by exploding the seed parts, कुछ fruits जो हैं, अपने बिश का बिखराव जो है, उनके exploding द्वारा होता है, वह उनका बिखोट होता है, जिससे उनका seed बिखर जाता है, when the seeds are ripe and the part has dried, जब seed जो है, ripe होता है, और part क्या होता है, dried सुख जाता है, इट ब्रस्ट, तो वह क्या होते हैं, ब्रस्ट वह फट जाता है, open and the seeds are scattered, और उसके seed क्या होते हैं, बिखर जाते हैं, for example, parts of squirting cucumber, figure आप देखें, part of squirting cucumber का यह figure है, यह cucumber है, यह जब पक जाएगा, तो यह फट जाएगा, फट जाएगा तो इसका बीट इसका हो जाएगा, बिखर जाएगा, for example, parts of squirting cucumber, spread their seed by explosion, इसमें explosion के दोरा seed का विखराव होता है, figure में आप देख रहे हैं, part of squirting cucumber का figure, जब यह पक जाएगा, ठीक है, और सुखने लगेगा, तो यह फट जाएगा, फट जाएगा, इसके बीच जो हैं, बिखर जाएगे, तो some fruit scatter their seed by exploding, the seed parts, कुछ, कुछ fruits ऐसे होते हैं, जिनके बीच का विखराव, exploding दोरा होता है, seed parts के फटें के दोरा होता है, when the seeds are ripe, जब seeds जो हैं, ripe हो जाते हैं, and part has dried, और उसका part सुख जाता है, it brushed, तो वह फट जाते हैं, open, and seeds are scattered, और उसका base विखर जाता है, for example, parts of squirting cucumber spread their seed by explosion, squirting cucumber का seed जो है, वह explosion के दोरा भिखर जाता है, ठीक है students, तो इस वीडियो में आपने dispersal of seed के बारे में पढ़ा, अब next वीडियो में आपको reproduction from other part of plants के बारे में explain करेंगे, ठैंक यू, आप provision कीजिए, ठैंक यू,